हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे जीके का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे और ये प्रैक्टिस सेट का 16वां वीडियो है। अगर आप लोग पिछली प्रैक्टिस सेट की वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप लोग को UP B.Ed entrance exam का प्रीवियस ईयर पेपर्स देखना है तो भी आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। वहाँ पर मैं दो हज़ार सोलह से लेके दो हज़ार बीस तक के पेपर्स डाल दिया हूं, तो वहां से आप लोग इन पांचों साल के पेपर्स देख सकते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, अपना लेवल चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग इसमें पूरे 50 क्वेश्चन समान ज्ञान के सॉल्व करते हैं। फ्रेंड्स, आपका जो पेपर होगा फर्स्ट मीटिंग में जीके एंड लैंग्वेज का पेपर होता है। लैंग्वेज में आप हिंदी, इंग्लिश में से दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है, जो आपका स्ट्रांग हो वही ले सकते हैं। और सेकेंड में जो आपका पेपर होता है फ्रेंड्स, सेकेंड मीटिंग में रीजनिंग का होगा, 50 क्वेश्चन आएंगे 100 नंबर के, एंड सब्जेक्ट एबिलिटी के 50 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। जैसे आपका आर्ट है तो आर्ट के क्वेश्चन आएंगे, साइंस है तो साइंस के 50 क्वेश्चन आएंगे, उसमें मैथ भी 10 से 12 क्वेश्चन रहते हैं, बाकी साइंस के क्वेश्चन रहते हैं। अगर जैसे आपका एग्रीकल्चर, कॉमर्स वगैरह है तो उसी से आपके क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए हम लोग पूरे 50 प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों को 2021 में बीएड करना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। फ्रेंड्स, जो भी यूपी बीएड की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन रखें ताकि आपसे कोई भी यूपी बीएड की अपडेट मिस ना हो। तो पहला क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, चांदी हवा में किसकी उपस्थिति के कारण संक्षारित हो जाती है? ऑप्शन बताइए। ऑप्शन देख सकते हैं आपके सामने दिया गया है। जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं पहला क्वेश्चन का आंसर। तो देखिए, जो चांदी होती है वो हवा में हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति के कारण संक्षारित हो जाती है, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए। क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व है? ऑप्शन देख सकते हैं, आपको बताना है रेडियोधर्मी तत्व कौन सा है। दूसरा क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए फटाफट। तो देखिए, इसमें से अगर हम बात करें यूरेनियम, तो यही आपका है रेडियोधर्मी तत्व। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, तीसरा क्वेश्चन, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किसके तहत आता है? ऑप्शन देख सकते हैं, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किसके तहत आता है, आप लोग बताएं। तीसरा क्वेश्चन का आंसर फटाफट कमेंट बॉक्स में। तो देखिए, जो संवैधानिक उपचारों का अधिकार आता है वो आता है मौलिक अधिकारों के तहत, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, चौथा क्वेश्चन ये है, निम्न में से किस पाचन अंग में अम्ल होता है? चौथा क्वेश्चन का आंसर बताइए आप लोग, निम्न में से किस पाचन अंग में अम्ल होता है? फटाफट बताइए किस पाचन अंग में अम्ल होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं।
तो देखिए जो अमाशय होता है उसमें ही अम्ल होता है आपका। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए अभी के अभी इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन ये है, पाक जलडमरूमध्य तथा मन्नार की खाड़ी द्वारा निर्मित तंग समुद्री जलमार्ग के कारण इनमें से कौन सा देश भारत से अलग स्थित है? Very very most important question है, इसकी स्क्रीनशॉट आप जरूर ले लीजिए। अगर आप लोग नोट नहीं कर रहे हैं क्वेश्चन को तो स्क्रीनशॉट लेके बाद में आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा, क्योंकि बाद में आप लोग इसको नोट करना भूल जाते हैं, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में आप लोग देख लेंगे। पांचवा क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताइए। तो कौन सा देश भारत से अलग स्थित है? वो है आपका श्रीलंका। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। स्टार लगा के स्क्रीनशॉट इसकी जरूर आप लोग लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन ये भी देख सकते हैं, आज सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें। निम्नलिखित में से कौन सा रेशा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशों के रूप में जाना जाता है? छठवां क्वेश्चन का आंसर बताइए आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में। कौन सा रेशा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशे के रूप में जाना जाता है? फटाफट बताएं कमेंट बॉक्स में आप लोग। तो वो है आपका प्राकृतिक रेशा रेशम। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। यही जो है सबसे मजबूत रेशे के रूप में जाना जाता है। इस क्वेश्चन का जो यानी कि छठवां क्वेश्चन का आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन सातवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं क्या है, प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य क्या है? सातवां क्वेश्चन का आंसर बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में फटाफट, प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य क्या है? तो देखिए जो प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य होता है फ्रेंड्स, वो होता है विभिन्न रंगों के प्रकाश का संचरण या समावेशन करना। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आठवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में से कौन सा वेटेड कोड भारित कोड नहीं है? ऑप्शन देख सकते हैं, और भी ऑप्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ आठवां क्वेश्चन का। यहाँ पे देख सकते हैं डेसिमल संख्या प्रणाली, बीसीडी संख्या प्रणाली। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं आठवां क्वेश्चन का, देख सकते हैं आप लोग। तो देखिए इसमें से जो वेटेड कोड नहीं है वो है आपका excess three code. Option A correct होगा इस क्वेश्चन का राइट। ठीक है, ये एक जो है दशमलव कोड अंक प्रणाली है। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, नौवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे, जीसस ने मरणोपरांत पुनः जीवन धारण किया यह कहा जाता है, किसके द्वारा कहा जाता है आपको बताना है। नौवां क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। तो इसे जो कहा जाता है वो कहा जाता है पुनर्जन्म। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन दसवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे, ओजोन जिन शक्तिशाली विकिरणों को सोख कर जीवमंडल को सुरक्षा प्रदान करती है उन्हें क्या कहते हैं? Very very most important question आपके एग्जाम के लिए वाला क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं फटाफट।
तो शक्तिशाली विकिरणों को जो सोख कर जीवमंडल को सुरक्षा प्रदान करती है उन्हें कहते हैं अल्ट्रा वायलेट किरणें, यानी कि यूवी। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देख, ये आ गया, very very most important question है, स्टार लगा लीजिए अभी कभी इस क्वेश्चन में। फ्रेंड्स मैं आपको जिन जिन क्वेश्चंस में स्टार लगवा रहा हूँ ये क्वेश्चंस आप लोग ज़रूर से ज़रूर नोट करिएगा, ठीक है, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस मैं लगवाता हूँ ये क्वेश्चंस रिपीट हुआ करते हैं, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन ग्यारहवां क्वेश्चन देख सकते हैं, बिरजू महाराज किस विधा के सुप्रसिद्ध प्रतिपादक थे? Very very most important question है। तो देखिए जो बिरजू महाराज जी थे ये थे कथक के सुप्रसिद्ध प्रतिपादक। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इन्हें 1986 में पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था, ये आपको याद रखना है बिरजू महाराज जी के बारे में। अगला क्वेश्चन बारहवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं। क्वेश्चन क्वेश्चन यहाँ पे है, पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में आकाश कैसा प्रतीत होता है? बारहवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं फटाफट। लास्ट में आप लोग भी बताइएगा कितना आपका पचास क्वेश्चन में सही हो रहा है अभी। तो पृथ्वी की वायुमंडल की अनुपस्थिति में जो आकाश का रंग होता है वो गहरा लाल प्रतीत हो, सॉरी काला प्रतीत होता है, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, काला। अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? Very very most important question है ये वाला। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी आपको बताना है। ऑप्शन देख सकते हैं। तेरहवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं फटाफट। तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो प्रथम महिला अध्यक्ष थी वो थी आपकी Annie Besant. Option C correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अगर मुस्लिम अध्यक्ष पूछ लिया जाता है तो बदरुद्दीन तैयब जी हो जाएंगे। अगर अंग्रेज अध्यक्ष पूछ लिया जाता है पहले तो जॉर्ज यूल हो जाएंगे। तो इतना आपको याद रखना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी में, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम निर्धन स्त्रियों की उधार आवश्यकताओं की पूर्ति करता है? चौदहवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं फटाफट। ऑप्शन देख सकते हैं चारों में से जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में बताएं फटाफट। तो स्त्रियों की उधार आवश्यकताओं को कौन पूर्ति करता है? वो राष्ट्रीय महिला कोष। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। तो पंद्रहवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक लेखा जोखा संबंधी रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करते हैं? पंद्रहवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं फटाफट।
किसको प्रस्तुत करते हैं भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक? तो वो प्रस्तुत करते हैं राष्ट्रपति को। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, प्रथम बौद्ध संगीति या प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित हुई थी? स्टार लगाइए सोलहवां क्वेश्चन में अभी के अभी। Very very most important question, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई थी आपको बताना है। तो फ्रेंड्स ये आयोजित की गई थी राजगृह में, ठीक है। सोलहवां क्वेश्चन का right answer option B correct होगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं सत्रहवां क्वेश्चन, पश्चिमी व पूर्वी घाटों का मिलन कहाँ होता है? सत्रहवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं फटाफट, पश्चिमी व पूर्वी घाटों का मिलन कहाँ होता है? तो देखिए पश्चिमी व पूर्वी घाटों का जो मिलन होता है फ्रेंड्स वो होता है नीलगिरी की पहाड़ियों में, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? अट्ठारहवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? ये क्वेश्चन शायद मैं करवा चुका हूं एक बार, तो फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बता दें अट्ठारहवां क्वेश्चन का। तो देखिए सातवाहन साम्राज्य के जो संस्थापक थे फ्रेंड्स वो थे आपके Simuka ji. Option B correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है उन्नीसवां क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन उसके कहाँ के सत्र में हुआ था? Very very most important question है, स्टार लगा लीजिए अभी के अभी उन्नीसवें क्वेश्चन में। तो ये सूरत के अधिवेशन में हुआ था। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम विभाजन हुआ था वो हुआ था सूरत अधिवेशन 1907 ईस्वी में। Very very most important question है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, बीसवां क्वेश्चन है, सिलिका जेल क्या है? ठीक है, बीसवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, सिलिका जेल क्या है आपको बताना है, ऑप्शन देख सकते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखिए जो सिलिका जेल है ये एक सुखाने वाला पदार्थ है फ्रेंड्स, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन इक्कीसवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, किस सुपरफास्ट रेलगाड़ी के एयर कंडीशन डिब्बों में ब्रेल सिग्नलों की सुविधा है? इक्कीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं फटाफट कमेंट बॉक्स में। उस सुपरफास्ट ट्रेन का नाम आपको बताना है। तो वो ट्रेन है आपकी पुरुषोत्तम एक्सप्रेस, ठीक है। इसी में जो है एयर कंडीशन डिब्बों में ब्रेल सिग्नलों की सुविधा होती है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इक्कीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन बाईसवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, जैव उर्वरक नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किस में परिवर्तित करते हैं? बाईसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं फटाफट कमेंट बॉक्स में, किस में परिवर्तित करते हैं जैव उर्वरक नाइट्रोजन को?
तो अमोनिया में परिवर्तित करते हैं जैव उर्वरक नाइट्रोजन को। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, very very most important question है, तगड़ा क्वेश्चन है। तेईसवां क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, शिवा थापा का संबंध इनमें से किस खेल से है? फटाफट तेईसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, शिवा थापा जी का संबंध किस खेल से है? तो शिवा थापा जी को संबंध है जो है वो है बॉक्सिंग खेल से। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन चौबीसवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, भारत में गेंडे का प्राकृतिक निवास कहाँ है? चौबीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, भारत में गेंडे का प्राकृतिक निवास कहाँ पे है? तो है काजीरंगा में, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। तो ये असम राज्य में पड़ता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पच्चीसवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, वह सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी कौन थे जो ब्रिटिश जेल में तिरसठ दिनों को भूख हड़ताल के दौरान मर गए? Very very most important question है, स्क्रीनशॉट अभी का अभी लीजिएगा स्टार लगा के। पच्चीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं फटाफट कमेंट बॉक्स में। तो वो थे आपके जतिन दास जी, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। यही वो भारतीय क्रांतिकारी थे जो ब्रिटिश जेल में तिरसठ दिनों को भूख हड़ताल के दौरान मर गए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, छब्बीसवां नंबर का क्वेश्चन है, सी ओ टू के अलावा अन्य ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? ठीक है, छब्बीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, सी ओ टू के अलावा कौन सी ग्रीन हाउस गैस है? तो वो आपकी गैस है सी एच फोर, ठीक है। यही सी ओ टू के अलावा भी ग्रीन हाउस गैस है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चंस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, भारत की राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है? सत्ताईसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग फटाफट बताएं कि राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करते हैं। फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं फटाफट। तो देखिए, राष्ट्रीय आय का जो संकलन करते हैं वो करते हैं केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी कि C S O. Option D correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इसकी स्थापना अक्सर एग्जाम में पूछ ली जाती है, तो इससे इस जो स्थापना हुई थी फ्रेंड्स वो हुई थी दो मई उन्नीस सौ इक्यावन में, और इसका सी एस ओ का मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में स्थित है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन अट्ठाईसवां क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे। क्वेश्चन ये है, भारत के उच्चतम न्यायालय की केंद्र और राज्यों के बीच विवादों के निर्णय की शक्ति किसके अधीन आती है? फटाफट अट्ठाईसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं फटाफट। तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा, मूल क्षेत्र अधिकारिता। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अगला question very very most important question है, सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? उनतीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं, सत्यमेव जयते जो शब्द है वो किस उपनिषद से लिया गया था। स्टार लगा के अभी कभी इसकी स्क्रीनशॉट लीजिए, एग्जाम में देखने को मिल सकता है ये फ्रेंड्स 2019 के एग्जाम में पूछा गया था ये वाला क्वेश्चन, ठीक है।
तो फ्रेंड्स ये जो लिया गया है मुंडक उपनिषद से लिया गया है, ठीक है, सत्यमेव जयते शब्द। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, जब ग्रेफाइट चट्टानें रूपांतरित होती हैं तो उनसे क्या बनता है? क्या बनता है? तीसवा क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं कमेंट बॉक्स में फटाफट, क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स जब ग्रेफाइट चट्टानें रूपांतरित होती हैं तो उनसे क्या बनता है? उनसे बनता है friends gneiss. Option B correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से क्या ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत है? क्या ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत है? इकतीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, फटाफट बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए ऊर्जा का जो वाणिज्यिक स्रोत है फ्रेंड्स वो है आपका प्राकृतिक गैस। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, पश्चिम बंकन सप्लाई वक्र का संबंध किस बाजार से है? फटाफट बताइए बत्तीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर फटाफट। तो इसका जो संबंध है फ्रेंड्स वो है श्रम बाजार से संबंधित है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, सूचना प्रौद्योगिकी में एसोसिएटिव मेमोरी को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? तैंतीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं फटाफट कमेंट बॉक्स में। तो एसोसिएटिव मेमोरी को क्या कहते हैं आपको बताना है। तो इसको कहते हैं content addressable memory. Option C correct होगा तैंतीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, very very most important question है, अर्धचालक में उपयुक्त विशुद्धताओं को मिलाने को क्या कहते हैं? चौंतीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आपको बताना है फटाफट। तो अर्धचालक में उपयुक्त विशुद्धताओं को मिलाने को क्या कहते हैं? उनको कहते हैं स्नेहत। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? पैंतीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? तो क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? जलवायु परिवर्तन से है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये वाला भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, इब्राहिम अलकाजी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से प्रसिद्ध शख्सियत हैं? छत्तीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं फटाफट। इब्राहिम अलकाजी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से प्रसिद्ध शख्सियत हैं? तो ये नाट्य मंच से शख्सियत हैं। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, क्वेश्चन ये है, स्कोडा जिसने बाजार में अपनी सेडान रैपिड उतारी मूलतः किस देश के ऑटोमोबाइल निर्माता हैं? सैंतीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं।
तो किस देश के ऑटोमोबाइल ऑटोमोबाइल निर्माता है? वो है चेक गणराज्य। ऑप्शन डी करेक्ट होगा सैंतीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन ये रहा, very very most important question. Question ये है, सत्री किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? स्टार लगा लीजिए अभी कभी। अड़तीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, सत्री किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो देखिए सत्री जो है ये किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? ये असम का है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फटाफट अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ये है, कैलाश का प्रसिद्ध शैल कटाई निर्मित मंदिर स्थित है। इसका उनतालीसवां नंबर का क्वेश्चन आप लोग बताइए, जो कैलाश का प्रसिद्ध मंदिर है वो कहाँ पे स्थित है, ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स ये स्थित है एलोरा में। ऑप्शन डी करेक्ट होगा उनतालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, यदि किसी राज्य के विधानमंडल में बजट गिर जाता है तो क्या होता है, आपको बताना है। चालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं फटाफट कमेंट बॉक्स में। तो क्या होता है फ्रेंड्स, मुख्यमंत्री सहित मंत्रिपरिषद को त्याग पत्र देना पड़ता है, ठीक है, यदि किसी राज्य के विधानमंडल में बजट गिर जाता है तो, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा चालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में से किस अखबार का गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में संपादन किया था? Very very most important question, star लगा के अभी कभी इसकी स्क्रीनशॉट जरूर लें आप लोग। इकतालीसवां क्वेश्चन का आप लोग राइट आंसर बताएं, किस अखबार का गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में संपादन किया था? तो फ्रेंड्स उस जो अखबार का नाम है वो है Indian Opinion. Option A correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। 1903 में संपादन किया गया था, ये आपको याद रखना है। ये रहा अगला क्वेश्चन, लॉलीपॉप वाला क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है, सबसे बड़ा टापू है। बयालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, सबसे बड़ा टापू कौन सा है? तो फ्रेंड्स सबसे बड़ा जो टापू है वो है आपका ग्रीनलैंड में, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है ना, सबसे बड़ा टापू। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, मीबोमियन ग्रंथि किसमें स्थित होती है? तिरालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, मीबोमियन ग्रंथि किसमें स्थित होती है? आंख, कान, नाक, त्वचा, कहाँ पे स्थित होती है आपको बताना है। तिरालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर। तो मीबोमियन ग्रंथि जो स्थित होती है वो आपके आंख में स्थित होती है, तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। किस शहर में भारत का पहला डाकघर एटीएम खोला गया था? चौवालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, डाकघर का एटीएम सबसे पहले कहाँ खोला गया था? तो वो खोला गया था चेन्नई शहर में। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग अभी हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी आप लोग इसे शेयर करें करें। फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप पे आप लोग इसे सोशल मीडिया पे आप लोग जरूर शेयर करें ताकि और लोग भी जुड़ सकें हमारे चैनल से और उनको भी फ़ायदा हो सके। अगला क्वेश्चन, भारत में आर्सेनिक समस्या मुख्य रूप से किस कारण से है? पैंतालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं फटाफट।
आर्सेनिक समस्या मुख्य रूप से किस कारण से है? तो ये कारण से है प्रभावित क्षेत्रों में भूजल का अत्यधिक दोहन से आर्सेनिक समस्या का कारण है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं। क्वेश्चन ये है, शरीर में श्वेत रक्त कणों का मुख्य कार्य है। छियालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, श्वेत रक्त कणों का मुख्य कार्य क्या है। स्टार लगा के अभी के अभी इस क्वेश्चन में स्क्रीनशॉट लें इसकी फटाफट, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। श्वेत रक्त कणों का मुख्य कार्य क्या होता है? तो इसका जो कार्य होता है कि रोगों के विरुद्ध शरीर का रक्षण करता है, ठीक है, रोग प्रतिरोधक क्षमताओं को दूर करता है, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील होता है? इसको क्या कहना है? ये तो भैया very very most important question है, और क्वेश्चन पूछे ना जाए बट ये इसको तो पूछा ही जाना है, ठीक है, अगर विटामिन से क्वेश्चन पूछा जाता है। सैंतालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं फटाफट, और अभी मैं इसको बता दूंगा, भूल ही नहीं सकते आप लोग इस क्वेश्चन को कि कौन सा वसा, वसा में घुलनशील होता है, कौन सा पानी में घुलनशील होता है। फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं। तो देखिए जो पानी में घुलनशील होता है वो होता है आपका बी सी, विटामिन बी और सी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका बी, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे इसको याद करना है। तो देखिए पानी में, यहाँ पे बात हो रही पानी, पानी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? डब्लू। और विटामिन कौन कौन से घुलनशील होते हैं वाटर में? बी सी। तो आप लोग इसे शॉर्टकट में डब्ल्यू बी सी के नाम से जान सकते हैं। डब्ल्यू बी सी, डब्ल्यू से वाटर, यानी कि वाटर में कौन कौन से विटामिन घुलनशील होते हैं? बी सी। और बाकी जो वसा में घुलनशील होते हैं वो होते हैं आपके ए डी ई के। ज़्यादातर जो पूछा जाता है वो जल वाला ही पूछा जाता है, पानी वाला ही, तो केवल बी सी याद रखिए, बाकी जो पूछा जाए वसा में टिक करके आइए, ठीक है। तो ऐसे आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन यहाँ से देख सकते हैं, अर्थशास्त्र की दृष्टि से यदि बिना किसी को बदतर बनाए किसी और की बेहतरी संभव है तो वह स्थिति कैसी होगी? अड़तालीसवां नंबर का क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना फटाफट। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, परेटो श्रेष्ठ, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, ग्रीन हाउस प्रभाव का क्या अभिप्राय है? Very very most important question है, फटाफट इस क्वेश्चन में स्क्रीनशॉट आप अभी लीजिए। ग्रीन हाउस प्रभाव का क्या अभिप्राय है, इसका अभिप्राय क्या है? उनचासवां नंबर का क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आपको बताना है। इसका अभिप्राय क्या है ग्रीन हाउस प्रभाव का? तो फ्रेंड्स इसका जो अभिप्राय है वो है वायुमंडलीय गैसों के कारण सौर ऊर्जा को रोकना, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये रहा लास्ट वीडियो का क्वेश्चन और ये भी तगड़ा ही क्वेश्चन है, स्टार लगा के अभी कभी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। पचासवां नंबर का जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, जनरल डॉयल जो जलियांवाला बाग नरसंहार का दोषी था किसके द्वारा मारा गया था?
कौन उड़ाए थे इनको, जनरल डायर जी को? फटाफट बताइए आप लोग उनका नाम। तो उड़ाए थे, उनका नाम है आपका उधम सिंह, ठीक है ना। और लंदन में इनको गोली मारे थे। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, पचासवां नंबर का राइट आंसर, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस जीके के। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इसमें कम से कम मैं दस क्वेश्चंस में स्टार लगाया हूं, तो इसकी आप लोग स्क्रीनशॉट जरूर लिया करें, ठीक है। और ये पीडीएफ अगर आप लोगों को चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे टेलीग्राम की चैनल है, उस लिंक दी गई है, तो आप लोग वहां से ज्वाइन होकर हर एक पेपर्स की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोग मैसेज करते हैं कि आप लोग जब पीडीएफ सेंड करते हैं तो उसमें आंसर भी लगा दिया करें। तो देखिए आप लोग वीडियो क्यों देखते हैं, क्लास किस लिए लेते हैं, पचास क्वेश्चंस देखते हैं, ऐसा तो नहीं है आप एक दो घंटे तक याद नहीं रहेगा। और जब मैं पीडीएफ तुरंत सेंड कर देता हूँ, उसमें आप लोग देखा करें, आंसर तो आपको पता ही रहता है ना। अगर डाउट है तो आप लोग वीडियो को देखा करें, वीडियो को देख के जब आप लोग वीडियो को देखेंगे तो जो आपका क्वेश्चन होता है वो एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना, जो आप लोग अपने से स्टडी करेंगे, ठीक है। तो आंसर के चक्कर में मत रहा करें, वीडियो पूरा देखा करें, पूरे पचास क्वेश्चन सॉल्व करवाया करें तो आप लोग उसे पूरा देखा करें, फिर आप लोग पीडीएफ में उसको नोट किया करें, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब ले thanks for watching. अगर आप लोगों को कुछ पूछना है बीएड से संबंधित तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसमें अगर आपको रिप्लाई नहीं मिला तो आप लोग हमारे whatsapp नंबर पर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। whatsapp नंबर हमारा seven nine zero five six three two five double three, इस whatsapp नंबर पर आप लोग बीएड से संबंधित इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे, इस वीडियो को शेयर करना, लाइक करना ना भूलें। Thanks.